के के शर्मा जी, किसी अपराधी के घर इस तरह से दबिश देने की कोशिश, पुलिस का ये जो पूरा का पूरा रोल है उस पर मुनव्वर राना सवाल खड़े कर रहे हैं। उनका ये कहना है कि एक बजे के बाद अचानक से भारी तादाद में वहां पर पुलिसकर्मी आ जाते हैं, कुछ सादी वर्दी में होते हैं, उनके परिवार के महिलाओं के साथ बदसलूकी की जाती है। आज दिन भर उनकी ओर से तमाम तरह के अलग अलग बयान भी दिए गए और इस वक्त भी आपने सुना। क्या है इस पर टिप्पणी आपकी? रात के एक बजे बिना बताए उनके घर में एंट्री पुलिस ने क्यों की?
chitra जी देखिए, मैं बड़ी विनम्रता से पहले एक बात आपके सामने रखता हूँ। ये मुनव्वर राना साहब के पारिवारिक विवाद का मसला है, ये उनके घर का विषय है, आपसी विवाद का विषय है। मैं इस विवाद में हम ना पढ़ना चाहते ना हमें कोई इंटरेस्ट है। ये आपस में भाइयों को गाली दें, गलौज करें और किसी को ऊपर जो भी आरोप लगाना हो लगाएं, ये इनके अपने घर का मसला है और होता है अब वो चीज़ों को। लेकिन अपने बेटे के कुकृत्य जो उसके कुकर्म हैं उसको छिपाने के लिए ये यदि अपने घर की इज्जत सरेआम सड़कों पे ला रहे हैं, वो इनको मुबारक हो। लेकिन उस अप, एक जो अप, यानी आरोपी है उसको संरक्षण देने के लिए यदि ये पुलिस पर कुछ आरोप लगाए या इसका राजनीतिकरण करने की कोशिश करें तो ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है।
हम्म।
और ये सदैव से, यानी आज कोई नई बात नहीं है, मुनव्वर राना साहब कोई पहली बार राजनीति की, राजनीतिकरण करते हुए इस तरह की बयानबाजी कर रहे हैं। इनका एक लंबा इतिहास है और ये इन्होंने किसको छोड़ा है, न्यायालय से लेकर और राजनीतिक दलों को, ये तो क्या क्या नहीं बोला है इन्होंने, सुप्रीम कोर्ट के न्यायालयों को, यानी न्यायाधीशों को क्या शब्द यूज किया इन्होंने। तो मुझे तो किसी स्तर से लगता नहीं। अभी बड़ी बड़ी बातें इन्होंने अपने संस्कार की, माता पिता के दूध की, अरे एक मिनट राणा साहब, आपने बोला था, आप बहुत वरिष्ठ हैं, आपके बीच नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन आप स्वयं अपनी परिवार के चीज़ों को बाहर लाए हैं ना, और उसका राजनीतिकरण करके आप फायदा, सिंपैथी यानी गेन करना चाहते हैं, लेकिन ये सब तो आपके घर का मामला है ना, इसमें
नहीं, वो शब्द, वो, वो शब्द अभी भी मैं दोहरा सकता हूं।
सरकार से अपने खुन्नस में पुलिस को क्या बदनाम कर रहे हैं मुनव्वर राना साहब?
आप इसका आप राजनीतिकरण क्यों कर रहे हैं? पुलिस क्यों? बिल्कुल मैं यही कह रहा हूं कि इन्होंने ये पुलिस को बेवजह बदनाम कर रहे हैं और सुबह से लेकर chitra जी अभी तक न जाने कितने बयान इन्होंने बदले हैं।
हम्म कौन से बयान?
तमाम चैनलों पे ये बैठे हैं, अभी आपके चैनल पे एक बयान चला है, उसको भी अभी ये टाल गए हैं, उसको भी बदल दिए। तो सुबह से लेकर लगातार ये जो अपनी बयानबाजी बदल रहे हैं, उससे स्पष्ट है कि अंदर चोर, और इतने यदि शरीफ ज्यादा इंसान हैं तो एक मिनट के अंदर अपने बेटे को बुलाए, लाके न्यायालय पे उस पर खड़ा करें।
हम्म जवाब ले लेते हैं। सरकार से अपनी खुन्नस में क्या पुलिस को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है मुनव्वर साहब, जो आरोप लगा रहे हैं के के शर्मा जी बीजेपी की ओर से?
नहीं उससे चली जाएगी।
मुनव्वर साहब, आपको मेरी आवाज मिल रही है?
हेलो,
आपको मेरी आवाज मिल रही है क्या?
हाँ, आपका सवाल मुझसे है?
जी, आप ही से है।
जी।
वो कह रहे हैं कि ये पहले से ही तो बदनाम करते रहे हैं और सरकार से इनकी अलग तरह की खुन्नस है, और फिर इस पूरे मामले को ये राजनीति से जोड़कर दिखा रहे हैं, जबकि ये पारिवारिक मामला है इनका।
हेलो जी। अग, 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 आ, अगर ये अगर, अगर ये हमारा घर, अगर, अगर ये हमारे, अगर ये हमारे घर ही का झगड़ा है, हम मान लेते हैं, तो इसमें ये भारतीय जनता पार्टी कहाँ से घुस आई भाई? इसकी क्या जरूरत थी? आपने इसको कैसे बुलवा लिया?
हम्म।
इसका काम क्या है?
उन्हीं की पुलिस के ऊपर आप सवाल खड़े कर रहे हैं, उन्हीं की सरकार है।
ये तो आप कुछ ऑथेंटिक लोग होते, कोई प्रोफेसर होते, डॉक्टर होते, या ज, ज, जैसे विक्रम सिंह साहब बैठे हुए हैं, तस्लीम रहमानी साहब बैठे हुए हैं।
हाँ, आपके घर में पुलिस घुसी है, डॉक्टर से क्या जवाब लेती मुनव्वर साहब में?
चित्रा जी,
पुलिस तो उनकी ही है ना,
नहीं, ये ये जो अगर पुलिस मेरे
चित्रा जी
राज्य सरकार के अंडर में
यहाँ
मुझे कहने की,
आती है, तो यकीनन फिर उनसे सवाल पूछे जाएंगे, इसीलिए बुलाया गया है उनको।
घुसी है, अगर हाँ तो नहीं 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 नहीं, मैंने अभी आपने यहाँ अगर ये कहा होता,
चित, चित्रा जी, चित्रा चित्रा जी मुझे मुझे आप
एक सेकंड सर, उनकी बात पूरी हो जाए। मुनव्वर साहब,
हाँ देखिए, मैं ये अर्ज करना चाह रहा हूँ कि ये जो आ, शर्मा साहब ने को एक तो बिठाना ही नहीं चाहिए था इस तरह के लोगों को, सॉरी।
नहीं नहीं चित्रा जी मेरा ऑब्जेक्शन है इस पर।
दूसरी बात ये है कि मेरा एतराज़
चित्रा
मैं
न पुलिस पर है।
जी ऑब्जेक्शन है, पहले इनको रोकिए।
फौरन आ रही हूँ, एक बार उनकी बात तो पूरी हो जाए। के के शर्मा जी,
नहीं नहीं उनको रोकिए, इस इस तरह से आप अपमानित नहीं कर सकती हैं अपने चैनल में।
नहीं नहीं, कोई अपमानित नहीं कर, आराम से सर, आराम से, आराम से, आराम से, हमने आपको बुलाया है, प्लीज एक बार उनकी बात तो सुन लें, एक बार उनकी
नहीं बिल्कुल नहीं, ये बिल्कुल गलत शब्दावली है। आप आपने आपके चैनल ने हमें बुलाया।
आप आप
बात तो सुन लें, उसके बाद मैं आ रही हूं आपके पास फौरन। मुनव्वर साहब, जब आप उनकी ही पुलिस को कटघरे में खड़ा कर रहे हैं तो जवाब देने के लिए मैं डॉक्टर को क्यों आमंत्रित करूंगी? यकीनन उनसे जवाब मांगा जाएगा। और आपकी जो भी, चूंकि लगातार आज सुबह से आप अपनी तमाम बातें कह रहे हैं, तो आप सीधे उनसे सामना करके बोलिए कि आपकी पुलिस ने किस तरह से परेशान और प्रताड़ित किया है।
नहीं नहीं यहाँ देखिए देखिए
सुबह आप कुछ और बोल रहे हैं, शाम होते होते तक आपकी जुबान कुछ और बोल रही है।
नहीं नहीं देखिए पुलिस देखिए ऐसा है, सवेरे से शाम तक जिस तरह हमसे बयान लिए जा रहे हैं, तो ऐसे तो बयान मुजरिम, और मैं बयान बदलने वाला आदमी बिल्कुल नहीं हूँ। हो सकता है कि बोल बोलने चालने में कुछ अल, अलग हो जाए, वरना ये अड़सठ साल उनहत्तर साल की ज़िंदगी गुजार चुके हैं हम।
ठीक है,
दल बदलू हम ना हम हमने कभी सियासत की, ना हम किसी पार्टी से डरते हैं, चाहे जो पार्टी हो, न किसी पार्टी की हमने दलाली की है, न किसी पार्टी की जूतियाँ सीधी की हैं। हम अपनी कलंदरी में जीते हैं। हमारा शेर ही है कि बादशाहों को सिखाया है कलंदर होना, आप आसान समझते हैं मुनव्वर होना। तो जाहिर सी बात है मेरा भारतीय जनता पार्टी से क्या झगड़ा है?
हम्म,
मेरा कोई झगड़ा नहीं है भाई, उनकी विचारधारा अलग है, मेरी विचारधारा अलग है, कोई भी पार्टी हो सबकी अपनी विचारधाराएं हों, लेकिन आप ये नहीं कह, एक मिनट,
ठीक है। तो फिर इस तरह की बातें क्यों आ रही हैं कि पुलिस की आड़ में सरकार की ओर से टारगेट करने की कोशिश की गई है आपको?
अगर अगर नहीं नहीं मैं, मैंने आपसे क्या कहा कि यहाँ पुलिस से मतलब ये नहीं है कि जो रायबरेली में सब इंक्वायरी कर रहे हैं। अगर अगर तबरेज़ अगर मुजरिम साबित होते हैं तो जाहिर सी बात है कि नालायकी है उनकी, जो भी करें वो। लेकिन रात में ना उनकी, ना कोई अभी तक उनकी उनके खिलाफ एफ आई है।
ठीक है सर, हैं कहाँ ये तो बता दीजिए, वो पुलिस से क्यों भाग रहे हैं?
हाँ,
पुलिस से क्यों छिपे हुए भाग रहे हैं?
अब ये आप भगाया तो आप, आ, नहीं, पुलिस से छिपे हुए कहाँ थे? जब वो आए थे तो इसी शहर में होते, पुलिस आई थी।
पुलिस ढूंढ रही है उनको, पुलिस ढूंढ रही है, इसीलिए तो आपके घर पे पहुंची थी।
नहीं, ये तो अब मालूम हो रहा है ना, कल रात तक भी नहीं मालूम था। कल रात में मैं नहीं, नहीं देखिए मेरे घर पहुंची थी तो मुझे बताना चाहिए था ना। मैं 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 इस घर का मालिक हूँ, मैं इस कोठे का चौकीदार नहीं हूँ, मैं शराब खाने की दुकान का चौकीदार नहीं हूँ, मैं इस घर का मालिक हूँ, मैं इस घर का सम्मान हूँ, मैं इस घर का रक्षक हूँ, मैं इस घर का लाल किला हूँ, मैं इस घर का ताजमहल हूँ। मुझे बताना चाहिए था। पूरी बिल्डिंग, पूरा अपार्टमेंट एक तमाशा बना के रख दिया आप लोगों ने मुनव्वर राना को। अगर आप इसी को अगर सरकार कहते हैं, इसी को आप राजनीति कहते हैं, इसी को आप सब कुछ कहते हैं, तो ठीक है, मैं मुजरिम हूँ, मैं ये मैं कहता हूँ ठीक है, मुझे आप अरेस्ट कर लो। लेकिन मैंने एक तरफ अगर कहीं तरफदारी की हो किसी की भी, मैं सिर्फ हेलो
के के शर्मा जी, के के शर्मा जी से जवाब ले लेती हूँ, लेकिन मुनव्वर साहब आपको चूंकि इस वक्त पूरा देश सुन रहा है, विदेशों के लोग भी आपको देख रहे हैं, यकीनन आपकी बहुत बड़ी फैन फॉलोइंग भी है, आपसे तो उम्मीद यही की जाएगी ना कि अगर आपके बेटे के ऊपर किसी भी तरह के अपराध के आरोप लगे हैं और पुलिस उनको ढूंढ रही है तो आप सीधे टीवी चैनल के जरिए या जैसे भी आप कहिए कि पुलिस को मदद करे।
नहीं नहीं देखिए देखिए आप देखिए आप कहाँ आ, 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 आप कहानी को मोड़ रही हैं।
सर इतने बड़े परिवार से आप हैं, इतने बड़े शायर हैं, आप बोलिए कि पुलिस को मदद करे।
कल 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 से प, नहीं नहीं
वो इस तरह से भागेंगे तो सर उनके ऊपर भी और आपके ऊपर भी सवाल लगेंगे और पूछे भी जाएंगे।
तो आ, आ
लेकिन आपने चूंकि सरकार को घरे में खड़ा कर दिया है, किस तरह की होती है क्या सरकार, इस पर के के शर्मा जी से मैं जवाब ले लेती हूँ, उसके बाद विक्रम सिंह जी और तस्लीम रहमानी साहब फौरन में आ।
दे, दे, देखिए ऐसा दे, दे, देखिए आ, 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 नहीं नहीं आ, आप आप पहले मेरी बात
सर गुजारिश के साथ मुनव्वर साहब,
नहीं देखिए chitra जी,
मुझे मुझे खत्म करने दीजिए, मेरी मेरी बात।
हाँ
मेरा chitra जी मेरा ऑब्जेक्शन जी, एक
हाँ, पहले मुझे खत्म करने दीजिए ये बात।
के के शर्मा की बात खत्म हो जाए उसके बाद मैं आ रही हूँ।
मिनट
बोले के के शर्मा जी, वो कह रहे हैं इस तरह की होती है क्या सरकार, अगर इस, इस तरह की होती है तो गिरफ्तार करें मुझे।
जी, ऐसा है chitra जी, देखिए मैं पहले उस जो मैंने ऑब्जेक्शन लिया था मैं वो उस पर अपना स्पष्ट कर दूं मत।
हम्म।
मैंने आपसे कहा आज तक ने हमें इस इसमें डिबेट में इनवाइट किया, हम आपके निमंत्रण पर यहाँ आए और यहाँ हम जो आपका विषय था उस विषय पर हम चर्चा करने के लिए, जो कि आपने कहा कि सरकार को एक तरह से ये आरोप लगा रहे हैं उस पर, तो हम उस पर डिबेट करने आए। मैंने अपने पहले ही शब्द में कहा कि ये मुनव्वर राना साहब का घरेलू मामला है, ये उनका विवादित विवाद अपना घर का है, ये सड़कों पर लाए या उसे घर में सुलझाएं, ये इनका विवेक है, ये कितने विवेकशील व्यक्ति हो सकते हैं।
अरे के के शर्मा जी, आपकी पुलिस पर वो सवाल खड़े कर रहे हैं और पुलिस पर सवाल खड़े कर रहे हैं।
ईश्वर आप जाइए, अब मैं हाँ सुनिए सुनिए बिल्कुल
इस बारे में कहा जा रहा है कि दरअसल सरकार के इशारे पर चूंकि लगातार वो सरकार की मुखालफत करते रहे हैं, इस वजह से उनको परेशान करने की कोशिश की जा रही है।
सुनिए,
आप देखिए तमाम दूसरे दलों के नेता लगातार ट्वीट करके इस पूरे मामले में आपकी सरकार को घेर रहे हैं, तो यकीनन जवाब आपसे ही लिया जाएगा।
नहीं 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 हाँ तो आप सुन लीजिए ना, Chitra chitra जी, मैं इसीलिए तो कह रहा हूं, लेकिन तो इसका मतलब है कि फिर राणा साहब ने जो प्रश्न उठाया वो गलत था।
आपकी पुलिस के ऊपर सवाल है, जवाब कीजिए आप कि बिना सर्च वारंट के पुलिस क्यों पहुंच गई आधी रात को इस घर में?
अब मैं दूसरी, अब मैं सीधे हूं, अब अब मैं अब मैं दूसरी बात पे आता हूं।
तो मैंने उनको टोका था, मैंने टोका था उनको। हाँ।
देखिए इन्होंने किस तरह से राजनीतिकरण करने की कोशिश की है, मैं उसका उदाहरण बताता हूं।
हम्म।
अभी अभी अपने बयानों में उन्होंने एक बात कही, इन्हें कहा हमारे बेटे को मरवा दो, मुझे बहुत बड़ा आतंकवादी घोषित कर दो, ये सब ही इनको करना है, ये सब ये इनकी राजनीतिक बयानबाजी है। मूल रूप से जो इन, इनके बेटे का जो कुकर्म है, जो उन्होंने अपने आप गोली अपनी गाड़ी में दगवाई, अपने चाचा या जिनको भी फंसाने के लिए कोशिश किया, जो कुछ कर रहे हैं, उसमें आपके घर पे यदि वहां पर आपका बेटा किसी तरह का आरोपी है तो क्या मुनव्वर राणा बहुत बड़े शायर हैं इसलिए उनके बेटे के ऊपर कार्रवाई ना हो? शायर हो या लायर हो, क्या फर्क पड़ता है? कानून सबके लिए बरोबर है। यदि आपका बेटा गुनाहगार हो, गुनाह कर रहा है तो उसकी तो पूरी पूरी जांच पुलिस करेगी। अब आप चाहे उसको कोई भी रंग देना चाहें, और बाकी दलों को तो इसलिए है क्योंकि ये तो अभी इन्होंने कहा मेरा कोई मैंने वो नहीं होता है किसी दल से। आपके भाई ने स्वयं स्वीकार स्वीकारा आपके साथ चैनल में डिबेट करते हुए कि हम हम तो कांग्रेस के इतने जुड़े हुए लोग थे, राजीव गांधी से हमारे संबंध दस जनपद जानता है, हमारे परिवार का क्या संबंध रहा है कांग्रेसियों से, और किस तरह से उन्होंने इतना बड़ा बहुमूल्य हमें तोहफा दिया और उसका फायदा मुनव्वर राणा ने उठाया। ये सारी चीजें तो आपके भाई बोल रहे हैं और आप यहाँ बैठ के कह रहे हैं कि मैं तो अलग हूं, मेरा तो कोई लेना देना नहीं। तो आपके और आपके परिवार के लोगों के बीच में कितना डिफरेंसेस है।
हाँ।
और लगातार आपने अवार्ड वापसी के समय भी आपने इसी तरह से बेवजह सरकार को यानी बदनाम करने के लिए इस अपने एक नायक की भूमिका निभाई। कांग्रेस की जिस जिस तरह का षड्यंत्र था उसकी आप नायकदारी कर रहे थे। तो आप जो है आपने हमेशा अपने शायर को तो का उपयोग किया, अच्छी बात है, हम आपके शायर होने का स्वागत करेंगे, लेकिन आपने इसका राजनीतिकरण करके अपने बेटे बेटे को के कुकृत्य को छुपा रहे हैं।
ठीक है, अब इस पे मैं जल्दी से जवाब लेते हुए उसके बाद विक्रम सिंह जी आपके पास, तस्लीम अहमद रहमानी साहब फौरन आपके पास मैं आऊंगी। बस एक छोटा सा कमेंट मुनव्वर साहब, आप जवाब दीजिए के, के के शर्मा जी का। और ये सवाल तो महत्वपूर्ण है ना, आप राजनीति में नहीं हैं लेकिन आपकी बेटियां तो राजनीति में हैं ही सर, एक समाजवादी पार्टी में, एक कांग्रेस पार्टी में।
देखिए ऐसा है, देखिए मैं शर्मा साहब से, मैं एक मिनट, एक मिनट, मैं नहीं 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 मेरी नहीं
सर सुनिए ना, अब उस पर नहीं जाते हुए आप सीधे ये बोलिए ना कि आपका बेटा जहां भी हो वो पुलिस को सहयोग करने के लिए सामने आए।
भाई सवाल ये कि सहयोग पुलिस ने कहाँ मांगा है?
हम्म।
रात में एक फौज आई थी मेरे पास, अब वो उसने हमको भी नहीं बताया कि क्या अगर हमें वहाँ वहाँ के जो एसपी हैं या सीओ हैं, कोई भी श्रीमान हो, अगर वो फोन करके ये कह देते कि राणा साहब आपके बेटे के खिलाफ कुछ इंक्वायरी करना है या जो भी है, आप उसको हाजिर करवा दीजिए, तो हम बोलते भाई जाओ भुगतो जो किया है। लेकिन ऐसा तो नहीं हुआ।
नहीं तो पुलिस वहां क्या करने आई थी? चित्रा जी पूछिए इनको ना, पुलिस वहां क्या करने आई थी और इनके बेटे कहाँ थे उस समय?
बजाय उससे बदला लेने के हमारे घर की औरतों को
इनके बेटे कहाँ थे उस समय?
पुलिस क्या करने आई थी और क्या लेकर गई अपने साथ मुनव्वर साहब?
क्यों नहीं? आज सुबह हाँ और अभी
हाँ?
बताइए फिर। आज सुबह से 18 घंटे हो चुके हैं ना, अभी तक आप बेटे को पहुंचा देते थाने में।
एक मिनट, अभी ये जो अभी जो शर्मा ये जो शर्मा जी वहाँ वो जो जो शर्मा जी वहाँ भाजपा भाजपा कर रहे हैं, इनसे पूछिए कि वो हमारे भाई अगर कह रहे थे तो कांग्रेस ने कौन सा हमारी पीठ पे गुड़मल दिया, कौन सा हमें सम्मान दे दिया, कौन
हाँ।
ये तो अपने भाई से पूछिए ना, अपने भाई से पूछिए,
सा हमने सम्मान ले लिया? आप हमको ये बताइए क्यों? नहीं नहीं, आप नहीं तो क्या आप जिंदा नहीं थे?
आप अपने भाई से पूछिए ना फिर।
आप बेहोश थे?
नहीं नहीं, आप आप, अरे नहीं नहीं जनाब, आप हमें क्या, ये तो आपके भाई आपको बता रहे हैं, आपके परिवार की दो बेटी दो अलग, आप कहते हैं मेरा राजनीति से, ये दो मुही, ये दोहरी बातें नहीं चलती सर, दोहरी बातें माफ कीजिए राणा साहब, हम आपका सम्मान करेंगे लेकिन आपकी दोहरी बातें को नहीं सुनेंगे।
आपकी पार्टी मर चुकी थी? नहीं, आप बोलिए, आप क्यों नहीं बोल रहे हैं? आप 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 बोलेंगे, आप बोलेंगे, आ, आप बोलिए कि आप बैठकर भाजपा की दलाली कर रहे हैं वहां। आ, आप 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 एक परिवार के झगड़े का, आप एक परिवार, आप एक परिवार के झगड़े के लिए नहीं,
ना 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 ना। और दूसरी बात मैं आपको कह रहा हूं, पुलिस का सरकार का रोल तो वहां समाप्त।
नहीं नहीं, हम हम ये पसंद ही नहीं करते कि हम
आप आरोपी को हवाले कीजिए पुलिस के, आप उससे क्या लेना देना, आप अपने घर की लड़ाई लड़िए, आप आरोपी आपका बेटा है, आपका आरोपी को हवाले कीजिए, थाने में पहुंचाइए उनको, ये आपका दायित्व तो नहीं है क्या?
पहले पुलिस आप आ, आप अगर आ, आप अगर
आप उसके गार्जियन हैं, आप उसके अभिभावक हैं, आप उसको क्यों नहीं अपने वहां पर पहुंचाते हैं? आप बेवजह क्यों राजनीतिक रंग देना चाह रहे हैं? क्यों पुलिस के ऊपर आरोप लगाते हैं आप?
ठीक है सर, अब आगे बढ़ते हुए यकीनन मुनव्वर साहब अगर सवाल आप पुलिस के ऊपर खड़े करेंगे तो उसका जवाब तो लेना ही पड़ेगा ना।
ये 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 ये
मैं आऊंगी फौरन आपके पास, लेकिन क्या पुलिस ने गलत तरीके से आपके घर में दबिश दी, आपको इस बारे में बताना चाहिए था? क्या पुलिस का रवैया यहां पर बेहद खराब था जो आरोप आप लगा रहे हैं?
बात
इसी पर मैं बातचीत कर लेती हूं।
चि, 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 chitra सिर्फ chitra सिर्फ एक मिनट, chitra सिर्फ दुख, एक मिनट,
हमारे साथ विक्रम सिंह जी, पूर्व डीजीपी उत्तर प्रदेश के जुड़े हुए हैं। बोलिए मुनव्वर साहब, कुछ बोलना चाह रहे हैं आप?
मैं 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 अर्ज कर रहा हूँ कि chitra, मुझे विक्रम सिंह साहब बैठे हुए हैं, जाहिर सी बात हमारे पुराने कर्म फरमा हैं और बहुत तजुर्बेकार लोग हैं, वही और समझदार आदमी हैं, तो उनसे वो खुद बताएंगे कि जिस जो मैं कह रहा हूँ उसमें हम, हमें झूठ बोलने का शौक नहीं है।
इसीलिए मैं पूछ लेती हूं। विक्रम सिंह जी, बिना सर्च वारंट के आधी रात को एक बजे के बाद पुलिस इतनी बड़ी तादाद में बिना परिवार को बताए क्या किसी घर में घुसकर तलाशी ले सकती है, जो आरोप लगा रहे हैं मुनव्वर साहब?
एक मिनट, मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि मुझे सिर्फ पुलिस, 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 पुलिस के, पुलिस के रवैये से मुझे, मुझे सिर्फ
विक्रम सिंह जी।
chitra जी जरा गौर से सुने, मैं सिर्फ दो मिनट लूंगा, ज्यादा वक्त जाया नहीं करूंगा।
जी सर।
मुनव्वर साहब एक अजीम शख्सियत हैं और बैनुल अक़वामी बिरादरी में और हिंदुस्तान में बहुत बहुत एक काबिल एहतराम उनकी एक हस्ती है। मेरे अच्छे दोस्त भी हैं, लेकिन मैं कहना चाहूंगा कि मुनव्वर साहब जरा गौर फरमाएं, अगर मैं कल किसी मुशायरे में जाऊं तो शहर के अंडे टमाटर खत्म हो जाएंगे, क्योंकि शायरी मेरा मिजाज नहीं, न शायरी मेरी लाइन है। इसी तरह कानून के साथ, तफ्तीश कुनंदा के साथ ताउन करना हम सबका फर्ज है और पुलिस के लिए जरूरी नहीं है।
सर,
सीआरपीसी में ये इसके प्रोविजंस हैं कि अगर ऐसे वजूहात हो तो वारंट की भी जरूरत नहीं है और बिना प्रायर नोटिस की भी जरूरत नहीं है।
सर, सर,
ऐसे हालात में हमारी जिम्मेदारी होती है कि पुलिस के साथ ताउन करें, तफ्तीश कुनंदा के साथ ताउन करें।
सर,
वो आपके दोस्त हैं और आप खुद देखें कि महिला पुलिस भी उस दल के साथ थी, उनका कोई मकसद आप न सिर्फ आवाम के बल्कि पुलिस के भी हर दिल अजीज हैं। वो सब बड़े इज्जत और एहतराम के साथ आए थे क्योंकि वो एक जरूरियात थी। मैंने जिस फोर्स का नमक छत्तीस साल खाया है, जिसकी सरपरस्ती ढाई साल की है, उसी ने मेरे खिलाफ कत्ल का मुकदमा और एसटीएफ खिलाफ कत्ल का मुकदमा लिखा, लेकिन उसकी तफ्तीश के बाद मैं आपके सामने बेगुनाह सामने बैठा हूं।
Sir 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 sir
सरकार की मुखालिफत मैं इस पे चैनल पे, क्योंकि मैं किसी राजनीतिक दल का नहीं हूं, जो मुझे बात पसंद नहीं आई उन्नाव की हाथरस की, मैंने खुल की उसकी नुक्ताचीनी की है इसी चैनल पे बैठ के।
sir sir
लेकिन मैं जानता हूं कि ये मेरा हक है, फंडामेंटल राइट है। मैं किसी की अपनी बुनियाद, कानून की बुनियाद पे, इंसाफ की बुनियाद पर मैं किसी की भी नुक्ताचीनी कर सकता हूं, ये मेरा अधिकार है और मैंने किया, लेकिन कोई उसके ऊपर कार्रवाई नहीं हुई।
sir
मुनव्वर साहब, आप एक बार अपनी शख्सियत को देखते हुए उसके मद्देनजर मेरा एक मशवरा होगा, एक बार पुलिस को अर्ज हालात आप कर दें कि ये हालात हैं तबरेज की ये बारे में है, इसकी साफगोई से तफ्तीश कर ली जाए।
sir sir
अगर आप मुतमईन नहीं है रायबरेली की तफ्तीश कुरिंदा से, आप कह सकते हैं कि सीबीसीआईडी से करवा लें, लखनऊ से किसी महिला ऑफिसर से करवा लें, लेकिन पुलिस के साथ ताउन करना ये हमारे आपके हक में ही रहेगा।
जी।
और रही बात इसकी, ये किसी की औकात नहीं है कि आपकी बेहुरमती करे, आपकी बेइज्जती करे।
देखिए
आपने आज भी मेरे पास मेरी लाइब्रेरी में काश में दिखा पाता, जो किताबें आपने अपनी वालदा अपने वालदैन के बारे में लिखा था, आपके हाथ से लिखे हुए अल्फाज आज भी मैं कलेजे से लगा के रखता हूं। आपकी बड़ी इज्जत है और मैं उम्मीद करता हूं कि पुलिस बड़ी टकटकी लगा करके उम्मीद करती है कि आप उसके साथ ताउन करेंगे और
sir sir thank you sir thank you sir
बिल्कुल।
सबूत और अपनी हिफाजत आप उनके सामने पेश कर देंगे।
sir sir आप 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 सर सर आप यकीन कीजिए, मैं खुदा को कृष्ण बिहारी कृष्ण बिहारी नूर का एक शेर है कि गवाह मांग रहे थे वो बेगुनाही का, जबान से कह न सके कुछ खुदा गवाह के बाद।
बोलिए मुनव्वर साहब,
मुझे सिर्फ इस बात पर एतराज़ है कि जिस तरह कल पुलिस आई है, ये एक मुअज़्ज़िज़ शहरी या एक फ़कीर और कलंदर शायर को मुजरिम बनाना हुआ कि मैंने भगा दिया, दौड़ा दिया। आप कोई भी आता, हम हम तो यहीं लाइब्रेरी में पड़े रहते हैं, हम तो ऊपर जाने के लायक भी नहीं रह गए हैं। चार महीने छः महीने से हम अपने घर नहीं गए होंगे, हम यहीं पड़े रहते हैं, जो एक जिसे हम अपनी सरस्वती का मंदिर कहते हैं। हमारे घर के सब लड़के लड़कियां नाराज़ रहते हैं कि साहब बताइए को मंदिर बता रहे हैं, हम कहते हैं भैया ये मेरा मंदिर है, हम हिंदुस्तानी हैं। तो मेरा कहने का मतलब ये कि अगर कोई एक ऑफिसर भी, कोई वहाँ का एक ऑफिसर फ़ोन कर देता कि राना साहब ये तमाशा बन रहा है, आप आप उनको तबरेज़ को हाजिर कीजिए, ऐसा ऐसा, तो जाहिर सी बात सर पुलिस वो तबरेज़ भाग गए, कहाँ गए ये तो नहीं, हम भेज देते, हमें क्या
मुनव्वर साहब, कता कलाम के लिए,
क्या आपको
मालूम।
कता कलाम के
लेकिन ये सर एक
जानकारी नहीं है कि तबरेज कहां पर हैं
मुनव्वर साहब, कता कलाम के
मिनट,
मुनव्वर साहब?
लिए माफी चाहूंगा। आपने बिल्कुल बजा फरमाया, एक हर्फ न निकला ओठों से और आंख में आंसू आ ही गए।
नहीं उस वक्त तो मुझे मालूम था कि घर, घर में है।
आपने बिल्कुल बजा फरमाया, लेकिन अब भी मेरे मशवरा ये होगा, तबरेज जहां कहीं उसको मशवरा दें कि आप अपनी साफ गोई के लिए पुलिस के सामने पेश हों और अपने बारे में जो सबूत अपनी हिफाजत के लिए और अपने हक में वो पुलिस सामने पेश कर दें।
बिल्कुल बिल्कुल।